देखो ये क्वेश्चन हमें करना है, है ना, अ, y की पावर फाइव को अंदर कर दिया मल्टीप्लाई, अब करना है देखो डिफरेंशिएशन, थर्टी फाइव बाहर, y की पावर फाइव का डिफरेंशिएशन फाइव वाई की पावर फोर और माइनस देखो y की पावर सिक्स का हो गया सिक्स वाई की पावर फाइव, ठीक। अब देखो यहाँ पर क्या करेंगे, d A Y D x, देखो यहाँ से y की पावर फोर है ना, कॉमन ले लिया तो thirty five into five minus six Y है ना, ऐसा देखो यहाँ पर ये हो गया, ठीक। Y की power four thirty five into five minus six Y, ठीक है। देखो ध्यान दो यहाँ पर, देखो थर्टी फाइव वाई की पावर फोर, थर्टी फाइव बाहर, फाइव वाई की पावर फोर, सिक्स वाई की पावर फाइव और y की पावर फोर कॉमन ले लिया, thirty five into five minus six Y, देखो ऐसे यहाँ पर ये हो गया, ठीक है। देखो ध्यान दो, अब हम क्या करेंगे, देखो अगर डिफरेंशिएशन को जीरो कर दिया जाए, है ना, देखो इससे क्या होगा, ये मिलेगा y की power four thirty five into five minus six Y बराबर जीरो, देखो ऐसा यहाँ पर ये मिल गया, ठीक। अब देखो एक तो y की वैल्यू मिलेगी जीरो, देखो एक तो ये हो गया y की पावर फोर बराबर जीरो, तो y की वैल्यू जीरो मिल गई, और दूसरा फैक्टर देखो ये है thirty five into five minus six Y बराबर जीरो, तो देखो सिक्स वाई बराबर थर्टी फाइव इंटू फाइव, देखो y की वैल्यू हो गई thirty five into five by six, देखो ऐसे यहाँ से हमें y की वैल्यू मिल गई, ठीक है। देखो ध्यान दो यहाँ पर, एक सेकंड, ये थोड़ी गलती हो गई। देखो एक्चुअली x का स्क्वायर है तो देखो इसका स्क्वायर होना चाहिए, है ना, x का स्क्वायर है ना, x की वैल्यू पुट की, देखो इसका स्क्वायर होना चाहिए। अब ये थोड़ा डिफरेंशिएशन देखो दोबारा करते हैं, इसका स्क्वायर होगा, है ना, और देखो ध्यान दो फिर से करते हैं डिफरेंशिएशन। देखो हालांकि इसके बाद अब आप कर लेंगे, ऐसे क्वेश्चन आप लोगों ने कितने सारे किए हैं। ये पॉलिनोमियल है, आपको इसका मैक्सिमम और मिनिमम चाहिए, तो आप इसके बाद खुद से कर लेंगे। देखो क्या होगा, d A by D x, देखो क्या होगा, पहला फंक्शन पहला फंक्शन दूसरे का डिफरेंशिएशन फाइव वाई की पावर फोर प्लस दूसरा फंक्शन पहले का differentiation two thirty five minus y और इंटू हो गया बोलो क्या माइनस वन, ध्यान दो, है ना। पहला फंक्शन दूसरे का डिफरेंशिएशन, दूसरा फंक्शन पहले का देखो क्या हो गया डिफरेंशिएशन, और इसका देखो ये हो गया। अब देखो अगर हम यहाँ पर थोड़ा इसको सिंप्लीफाई करते हैं, तो कैसे, थर्टी फाइव माइनस वाई कॉमन लिया और y की पावर फोर कॉमन लिया, देखो ये बचेगा five into thirty five minus y, five into thirty five minus y, और देखो यहाँ से बचेगा माइनस का टू वाई, देखो ये कॉमन चला गया, y की पावर फोर कॉमन चला गया, माइनस टू वाई देखो यहाँ पर बच गया, ठीक। देखो ये हो गया thirty five minus y, y की पावर फोर, और देखो यहाँ से ये हो गया thirty five into five minus five y minus two y, तो माइनस का सेवन वाई, ठीक है, ऐसे देखो हो गया। अब देखो यहाँ पर जैसे हम लोग काम देखो ये कर सकते हैं कि T A Y D Y है ना, D A Y D Y, ये विद रिस्पेक्ट टू वाई कर रहे हैं, विद रिस्पेक्ट टू वाई कर रहे हैं तो D A Y D Y. अब देखो यहाँ पर आप जैसे यहाँ से माइनस कॉमन ले लें तो देखो ये हो जाएगा y माइनस थर्टी फाइव, ठीक है, देखो ये है y की पावर फोर और यहाँ से माइनस कॉमन ले लेंगे तो देखो ये हो जाएगा seven y minus thirty five into five, ऐसे देखो यहाँ से ये हो जाएगा, ध्यान दो seven y thirty five into five, ठीक है। अब देखो यहाँ पर d A Y D Y क्या हो जाएगा, देखो ये माइनस माइनस प्लस हो गया तो y minus thirty five into y की पावर फोर इंटू सेवन वाई, देखो सेवन भी चाहे कॉमन ले लेंगे हम लोग यहाँ से तो होगा y माइनस सेवन कॉमन लेंगे, five into five twenty five बचेगा। अब देखो यहाँ पर आप फर्स्ट डेरिवेटिव टेस्ट से समझ सकते हैं कि कहाँ पर मैक्सिमा कहाँ पर मिनिमा होगा, है ना। फर्स्ट डेरिवेटिव टेस्ट से आप चेक कर सकते हैं, और नहीं तो आप इसको जीरो करके सेकंड डेरिवेटिव भी लगा सकते हैं। अब देखो सेकंड डेरिवेटिव थोड़ा टफ हो जाएगा क्योंकि देखो इसके बाद जब इसका अगला डिफरेंशिएशन करेंगे तो तीन तीन टर्म है, उनको डिफरेंशिएट करना थोड़ा मुश्किल काम है। देखो फर्स्ट डेरिवेटिव लगाएं तो क्या होगा, देखो एक जगह वैल्यू चेंज होगी थर्टी फाइव पर, है ना, एक जगह देखो इसकी डिफरेंशिएशन जीरो होगा थर्टी फाइव पर, एक जगह देखो डिफरेंशिएशन जीरो होगा ट्वेंटी फाइव पर, और एक जगह देखो ये जीरो है। देखो क्या होगा, ऐसे करना पड़ेगा, ध्यान दो। देखो पॉजिटिव से शुरुआत करेंगे, पावर वन है तो ये नेगेटिव, यहाँ भी पावर वन है तो पॉजिटिव। अब देखो ये y की पावर फोर है, देखो इवन पावर है तो साइन चेंज नहीं होगा। स्टार्टिंग देखो प्लस से किया है ना, अब देखो ये पावर वन है तो साइन चेंज हुआ, ये भी देखो पावर वन है, देखो ये भी साइन चेंज हुआ। अब देखो y की पावर फोर है, y की पावर फोर मतलब देखो अब यहाँ पर ये पावर इवन है, देखो साइन नहीं बदलेगा, प्लस का प्लस ही रहेगा। देखो क्या हो रहा है, थर्ट ट्वेंटी फाइव पर पॉजिटिव से निगेटिव हो रहा है, यानी y की वैल्यू ट्वेंटी फाइव पर जो हमारा a है वो मैक्सिमम हो जाएगा, मैक्सिमम है ना, ट्वेंटी फाइव पर देखो हमारा a मैक्सिमम हो जाएगा और इस पर मिनिमम हो जाएगा। हालांकि देखो ये पॉइंट हम ले नहीं सकते क्योंकि x प्लस वाई बराबर थर्टी फाइव है, तो आप y को थर्टी फाइव नहीं ले सकते क्योंकि अगर आप y को थर्टी फाइव लेंगे तो x ज़ीरो हो जाएगा, जो गलत हो जाएगा, है ना, क्योंकि x और y दो पॉजिटिव नंबर्स हैं, ध्यान रखना, x और y ज़ीरो नहीं हो सकते। तो इसलिए y की वैल्यू 25 हमें लेना पड़ेगा और जब y को 25 लोगे तो देखो x प्लस वाई बराबर 35 है, तो यहाँ से ऑब्वियस है x की वैल्यू क्या हो जाएगी, 10 ही हो जाएगी। तो देखो यही हमारे क्वेश्चन का फाइनल आंसर आ गया, है ना। 25 पर y की वैल्यू 25 पर देखो ये मैक्सिमम हो रहा है और y को 25 लेंगे तो x ऑब्वियस है 10 के बराबर ही होगा, है ना। तो ऐसे हम फर्स्ट डेरिवेटिव से इस टाइप के क्वेश्चन को निकाल सकते हैं। हम चाहें तो सेकेंड डेरिवेटिव भी लगा सकते हैं, इसको जीरो करेंगे, है ना, तो उससे y मिलेगा और सेकेंड डेरिवेटिव चेक करेंगे कि कहां पर, है ना, जहां पर सेकेंड डेरिवेटिव निगेटिव होता है वहां पर फंक्शन मैक्सिमम होता है और जहां पर सेकेंड डेरिवेटिव पॉजिटिव होता है वहां पर फंक्शन मिनिमम होता है। ठीक है, करो बच्चों ध्यान से इसको पहले।